हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टेक्निकल इश्यूज़ पर। सो, आज मैं आपको HDFC Bank के Indian Oil credit card के बारे में बताने वाला हूँ। सो, कैसे उसके फ़ीस चार्जेस है, कैसे सप्लाई कर सकते हैं। So let's start this video. तो सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। यहाँ सर्च करेंगे आप HDFC Indian Oil credit card. Okay, उसके बाद Indian Oil credit card का क्लिक करेंगे। ये ओपन हो रहा है और क्लिक करने के बाद यहाँ नीचे जाएंगे। इसके कुछ फीचर्स हैं, जैसे कि आप इससे एक साल में एनुअली 50 लीटर तक का तेल फ्री में अर्न कर सकते हो। ठीक है। सो यहाँ पे क्या है कि इन्होंने एक कैपिंग लगा दी है कि आप जो है मैक्सिमम जो है 250 fuel point per month in first six month में, मतलब कि आप छः महीने में सिर्फ 250 फ्यूल पॉइंट ही अर्न कर सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। ये इन्होंने यहाँ पे एक लिमिट लगा दी है। और हर डेढ़ सौ रुपये, जैसे आप डेढ़ सौ रुपये का कहीं भी ट्रांजेक्शन करोगे पेट्रोल पंप पे, तो वहाँ पे डेढ़ सौ रुपये स्पेंड करने पर एक फ्यूल पॉइंट मिलेगा। ओके, और ये जो फ्यूल पॉइंट है, यहाँ ये जो फ्यूल पॉइंट है आप अर्न कर सकते हो एक्स्ट्रा रिवॉर्ड प्रोग्राम में। इनका एक Indian Oil का एक एक्स्ट्रा अवार्ड के नाम से एक प्रोग्राम होता है, वहाँ आप उसको अर्न कर सकते हो। नहीं तो आप डायरेक्ट HDFC की बैंक की बैंकिंग की नेट बैंकिंग में जाके अर्न कर सकते हो, इनको कन्वर्ट कर सकते हो। वहाँ पे आपको ही चॉइस है आप किस में करना चाहें। वहाँ पे चाहें तो आप उन्हें पैसे में भी कन्वर्ट कर सकते हो। इस कार्ड के साथ आपको ज़ीरो लॉस्ट कार्ड लिबिलिटी की फीचर मिल जाता है। एंड अगर आप इस कार्ड से कहीं भी शॉपिंग करते हो तो आपको 50 दिन तक का इंटरेस्ट फ्री मिलता है, यानी कि आप 50 दिन से पहले इसमें आप पैसे जमा कर देना पट। ओके, और इस कार्ड में एक वन परसेंट का फ्यूल बेनिफिट सरचार्ज बेनिफिट भी मिलता है। यानी कि मान लीजिए आपने सौ रुपये का तेल डलवाया, ठीक है, उसमें जब इसका बिल जनरेट होगा तो उसमें 102 या 101 रुपया आएगा, जिसमें कि एक परसेंट इसका ऑफ हो जाएगा। जैसे एक सौ दो सौ रुपये का आपने ट्रांजैक्शन की, ठीक है, तो उसमें एक सौ दो रुपये इसका चार्ज लग जाएगा, यानी कि दो रुपये जो है वो चार्ज है, जिसमें कि एक, एक परसेंट यानी कि एक रुपये इसमें से डिडक्ट हो जाएगा और यानी कि एक सौ एक रुपया आपको पे करना पड़ेगा टोटल। तो ये है। इस कार्ड में आपको स्मार्ट ईएमआई भी मिल जाएगी, फैसिलिटी भी मिल जाती है, मतलब आप कोई प्रोडक्ट ईएमआई पर भी ले सकते हैं। And contacts and contact lens payment की फैसिलिटीज़ भी है जो आजकल सभी कार्डों में आ रही है। ओके, सो अब मैं बात करता हूँ उसकी एलिजिबिलिटी की।
सो एलिजिबिलिटी सबसे पहले तो अगर आप सैलरीड पर्सन हैं तो आपकी एज 21 साल होनी चाहिए, ठीक है? और आपकी जो सैलरी होनी चाहिए वो कम से कम दस हज़ार रुपये पर मंथ होनी चाहिए, ठीक है? और अगर सेल सेल्फ एम्प्लॉयड हो तो इक्कीस ही होनी चाहिए। और जो आपका आईटीआर है, जो आप आईटीआर भरते हो, वो कम से कम छः लाख रुपए का होना चाहिए, ठीक है? एक चीज़ और मैं बता दूँ आपको कि जैसे कि आपका अगर सैलरीड अकाउंट है, ठीक है, अगर आपकी सैलरी इसमें कन्वर्ट हो, सैलरी इसमें क्रेडिट होती है तो आपको ज़रूरी नहीं है कि ये बैंक आपको 21 साल होने पर ही आपको क्रेडिट कार्ड दे, ठीक है। आपको ये कार्ड प्री अप्रूव में ही मिल जाएगा। बस आपको एटलीस्ट आपका जो सैलरी अकाउंट है वो छः महीने पुराना होना चाहिए, ये कंडीशन है। छः महीने पुराना होने के बाद जब आप अपनी नेट बैंकिंग ओपन करोगे, ठीक है, तो वहाँ पे आपको खुद से बैंक प्री अप्रूव का ऑफ़र देगी और आपसे कुछ भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लेगी। तो मेरे हिसाब से तो आपको अगर आपका सैलरीड अकाउंट है तो आपको सिक्स मंथ का वेट करना चाहिए, वरना तो आप वैसे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ फीचर्स थे इस कार्ड के। अगर आपको अप्लाई करना है तो डायरेक्ट अप्लाई भी हो जाता है इसमें। और एक चीज़ और मैं बता दूँ, इस कार्ड में सबसे अच्छी बात है कि आपका ये कार्ड अगर आपको लाइफ टाइम फ्री करना है तो ये फ्री भी हो जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग में, लेकिन उन्होंने एक कंडीशन रखी है कि अगर आप नब्बे दिन में पैंतीस हज़ार रुपये अगर आप स्पेंड कर देते हो तो ही आपका कार्ड फ्री होगा। तो आई थिंक मेरे हिसाब से आप पैंतीस हज़ार रुपये आराम से कर सकते हैं नब्बे दिन में, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, सबसे बेस्ट है। उसके बाद आपको आपका कार्ड फ्री हो जाएगा। फ्री हो जैसे ही आपका कार्ड फ्री होगा, ठीक है, फिर आपको एक बैंक की तरफ से एक हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर भी मिलेगा जैसे ही आप पैंतीस हज़ार रुपये स्पेंड करते हैं। तो मेरे हिसाब से तो अच्छा कार्ड है, बेस्ट है, क्योंकि दस हज़ार रुपये की सैलरी पे कौन बैंक आपको कार्ड दे रहा है इतना। एक्सिस बैंक देख लो, चाहे आप किसी देख लो, HDFC Bank एक ऐसी बैंक है जो आपको सबसे पहले क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करवाती है। सो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। अगर आपको इस टाइप की वीडियो और देखनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.